सो DANDADAN के यूनिवर्स के अंदर कई सारी पावरफुल SPIRITS और डेंजरस एलियंस आएंगे, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ SPIRITS को कवर करने वाला हूँ, एलियंस को मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। तो सबसे पहले हम जिस स्पिरिट की बात करने वाले हैं उसका नाम है turbo granny. तो अगर तुमने DANDADAN के फर्स्ट के टू एपिसोड देख लिए होंगे तो तुम्हारी मुलाकात turbo granny से हो ही गई होगी और पूरी turbo granny आर्क के अंदर यही मेन विलन होती है। turbo granny काफी फेमस योकाई है जो पहले शोनो सिटी के टनल में रहती थी, लेकिन उसके बाद उसकी मुलाकात आयासे और ओकारुन से होती है और उन दोनों से मिलने के बाद turbo granny की Powers okarun के अंदर सील हो गई है, उसकी कॉन्शियसनेस एक स्टफ्ड एनिमल के अंदर है। अब यहाँ पे turbo granny मोमो के साथ एक डील करती है कि वो okarun की गोल्डन बॉल्स को ढूंढने में उनकी मदद करेगी और बदले में turbo granny को उसकी Powers वापस दे दी जाएंगी। Powers की बात की जाए तो turbo granny hundred kilometre per hour की स्पीड से भाग सकती है और इसके अलावा एक स्पिरिट के रूप में turbo granny के पास ये पावर है, या तो वो एक फिजिकल बॉडी अज्यूम करने के लिए मटेरियलाइज कर सकती है या फिर एक स्पिरिचुअल बॉडी लेने के लिए डीमटेरियलाइज हो सकती है। जब वो अपनी स्पिरिचुअल बॉडी में होती है तब turbo granny इंटेंजिबल हो जाती है, यानी कि उसे कोई भी छू नहीं पाता है और इसीलिए किसी भी तरह का फिजिकल अटैक उस पर असर नहीं करता है। इनफैक्ट वो जिसका भी सामना करती है वो उसको पोजेस कर सकती है। turbo granny इंसानों के ऊपर एक कर्ज डाल देती है जिससे वो इंसान योकाई द्वारा पोजेस हो जाता है। उसके बाद turbo granny उस इंसान के अंदर जाकर बर्सर्क हो जाएगी और उसके आसपास के सारे इंसानों को मार देगी। अब ये कर्ज तब लगता है जब turbo granny से डरकर उसका विक्टिम भाग रहा होता है और turbo granny उसको एक रेस की तरह ले लेती है और उसके बाद turbo granny तेज भागकर उससे रेस जीत लेती है। Then turbo granny victim की बॉडी के ऊपर पोजेस कर जाती है, जैसा सेम हुआ है okarun के साथ फर्स्ट एपिसोड के अंदर। अभी इस कर्ज को हटाने का एक ही रास्ता होता है, या तो turbo granny को एक रेस के अंदर हरा देना या तो उसे जड़ से एक्सरसाइज कर देना। मांगा के अंदर okarun और ayase turbo granny को एक रेस के अंदर हरा देते हैं, लेकिन मरने से ठीक पहले turbo granny okarun के कोर के अंदर चली जाती है। एंड मोमो की दादी okarun की बॉडी के अंदर से turbo granny की सोल को एक गुड लक डॉल के अंदर ट्रांसफर कर देती है। इस प्रोसेस के अंदर turbo granny की सिर्फ कॉन्शियसनेस उस डॉल के अंदर गई है, जिसका सीधा मतलब ये है कि okarun के पास अब turbo granny की Powers है जिन्हें वो फ्रीली यूज कर सकता है। turbo granny की एक खास बात है कि उसके पास सारी SPIRITS की सारी इन्फॉर्मेशन है, जिसकी मदद से वो okarun और मोमो की मदद करती है okarun की गोल्डन बॉल्स ढूंढने के लिए। वैसे डॉल के अंदर जाने के बाद turbo granny के पास एक लक वाली पावर भी आ गई है, जिसकी मदद से वो okarun और मोमो के ऊपर लक की बारिश कर देती है, जिससे उन्हें आने वाले खतरों से प्रोटेक्शन मिलती है। अब turbo granny दूसरे स्पिरिट के साथ फ्यूज भी कर सकती है। स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर्स के अंदर turbo granny earth bound spirit crab के साथ फ्यूज कर गई थी, इसलिए नेक्स्ट स्पिरिट है earth bound spirit crab. Spirit crab एक earth bound spirit है जो कि शोनो सिटी के टनल से जुड़ा हुआ था। अब earth bound spirit का मतलब ये है कि कोई एक ऐसी स्पिरिट जो अपने कन्फाइंड एरिया के अंदर ही काम करती है और अपने उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर ये स्पिरिट काफी ज्यादा पावरफुल होती है। ये earth bound spirit जब बनी जब शोनो सिटी के टनल के अंदर काफी सारी लड़कियों की हत्या की गई थी। मूविंग ऑन, जो नेक्स्ट स्पिरिट होने वाली है उसका नाम है acrobatic silky. जब acrobatic silky जिंदा थी, जब वो अपनी ह्यूमन फॉर्म में थी तो वो काफी कर्जे के अंदर डूबी हुई। इस कर्जे को चुकाने के लिए वो दो जॉब करती थी और उनमें से एक जॉब प्रोस्टिट्यूट की थी। साथ ही वो अपनी एक लौती बेटी की देखभाल भी करती थी जिससे वो काफी ज्यादा प्यार करती थी। तो एक दिन वो सोचते हैं कि वो अपनी कमाई का कुछ हिस्सा अपनी बेटी के लिए एक नई ड्रेस खरीदने में लगा दे। वो ऐसा करती हुई है, लेकिन इस पॉइंट पे वो सारे लोग उसके घर पे आ जाते हैं जिनके ऊपर उसका उधार था। वो लोग उसे काफी मारते पीटते हैं और उसे खून में लथपथ कर देते हैं और लास्ट में वो उसकी बेटी को किडनैप करके भी ले जाते हैं। ऐसे में वो अपनी बेटी को ढूंढने के लिए सड़कों पर दौड़ती है, लेकिन उसे वो कहीं भी मिलती नहीं है। एंड में वो सारी की सारी होप खो देती है और एक छत से कूद जाती है। ऐसे में वो एक योकाई बन जाती है जिसका नाम पड़ा acrobatic silky. योकाई बनने के बाद उसे अपनी पिछली लाइफ की सारी बातें याद नहीं थी, उसे बस इतना याद था कि उसने कुछ इंपॉर्टेंट खो दिया अपनी लाइफ में से। जब acrobatic silky सड़कों पर घूम रही थी तो उसके पास एक छोटी सी बच्ची आती है जिसका नाम आयरा था। ऐसे में वो ये सोचने लगती है कि वो पिछले जन्म में आयरा की ही माँ थी और इसके बाद से acrobatic silky दस साल तक आयरा का पीछा करती रही जब तक वो उससे मिल ना ले। ये आयरा नाम की लड़की मोमो और ओकारुन की दोस्त होती है और इसके बाद ओकारुन और मोमो की acrobatic silky से काफी क्रेजी फाइट होती है जिसमें वो उसे हरा देते हैं। Powers की बात की जाए तो acrobatic silky के पास गजब की एजिलिटी है और उसके रिफ्लेक्सेस भी गॉड लेवल पे आएंगी। अपने रिफ्लेक्सेस की मदद से वो ओकारुन की हंड्रेड किलोमीटर पर आवर वाली पावर को भी डोज कर जाती है। प्लस वो ओकारुन के हंड्रेड किलोमीटर पर आवर वाले अटैक्स को भी डोज कर रही थी और उनका काउंटर अटैक भी कर रही थी। एंड then last में acrobatic silky के बाद आते हैं जिससे वो किसी को भी पकड़ के यहाँ वहाँ पटक सकती है। वैसे जब ओकारुन और मोमो acrobatic silky को हरा देते हैं तो आयरी के पास उसकी पावर्स आ जाती है और अब उसके बाद से ही acrobatic silky की Powers आयरी यूज करती है। नेक्स्ट स्पिरिट है evil eye और ये अब तक का सबसे पावरफुल स्पिरिट है। जब evil eye जिंदा था तो वो एक बच्चे के रूप में था और उसे किटो फैमिली ने सोचिनोको के बलि के लिए चुना था। तो बेसिकली इनके गांव के अंदर एक वोल्केनो था और फैमिली का मानना यह था कि अगर वोल्केनो को कोई बलि नहीं दी गई तो वो इरप्ट होगा। जब ये बच्चा कैद था तो इसकी बॉडी काफी कमजोर थी और ये भूख से तड़प रहा था। एक दिन वो अपने पिंजरे से बाहर देखता और बाहर काफी सारे बच्चे खेल रहे होते हैं। इसके बाद से अपनी मौत तक इस बच्चे की यही तमन्ना थी कि वो काश इन बच्चों के साथ बाहर खेल पाता। कई साल बाद जब उस बच्चे की बलि दी गई तो वो बच्चा स्पिरिट के रूप में वापस वहीं आ जाता है जहाँ पर उसे कैद किया गया था और जब तक वो इस जगह पर वापस आता है तब तक कीटो फैमिली द्वारा इस घर को एक बलि देने वाला घर बना दिया गया है। अब ओकारुन और मोमो का एक और दोस्त होता है जिसका नाम जीजी होता है और ये जीजी नाम का लड़का evil eye को अपनी बॉडी के ऊपर कंट्रोल दे देता है और इसके बाद जीजी और evil eye का काफी ज्यादा तगड़ा बॉन्ड बन जाता है। इसके बाद evil eye decide करता है कि वो सारे ह्यूमंस को ही मार देगा। इसके बाद ओकारुन मोमो और उसकी दादी समहाउ इसको रोकते हैं एंड then Okarun turbo granny की मदद से evil eye के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करता है। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक evil eye सिर्फ ओकारुन से ही फाइट करेगा और दूसरे ह्यूमंस को हार्म नहीं पहुंचाएगा। वैसे इस कॉन्ट्रैक्ट को बनाने से पहले turbo granny ओकारुन को कुछ म्यूजिकल गोस्ट के पास ट्रेनिंग के लिए भेजती है। ट्रेनिंग के लिए इसलिए भेजा क्योंकि ओकारुन की जो स्पीड थी वो evil eye की स्पीड को मैच नहीं कर पा रही थी और ये पावर नहीं टेक्निक की प्रॉब्लम थी। ओकारुन अपनी फाइटिंग टेक्निक की वजह से अपनी स्पीड को अच्छे से यूज नहीं कर पा रहा था, लेकिन फाइनली ओकारुन म्यूजिकल गोस्ट से लड़ने के बाद अपनी ट्रू स्पीड को यूज कर पा रहा था। उसके बाद okarun evil eye की स्पीड को मैच कर पाता है और आगे जाकर वो दोनों दोस्त बन जाते हैं। अब evil eye के पास एक खास पावर है, जिसकी मदद से evil eye किसी भी ह्यूमन के अंदर एक ऐसी फीलिंग को क्रिएट कर देता है जिससे वो ह्यूमन सोचता है कि मैं खुद को ही खत्म कर लेता हूँ। इसके अलावा evil eye फास्ट है, फिजिकल स्ट्रेंथ उसकी अच्छी है ही, और उसके बाद उसके पास मेमोरी शेयरिंग भी है। वैसे जी जी जिसके अंदर evil eye है वो मोमो का पहले क्रश हुआ करता था। वैसे फिलहाल मोमो ओकारुन पे ही फिदा है। इसके आगे भी काफी सारी स्पिरिट्स आएंगी, लेकिन मैं उन स्पिरिट्स को इस वीडियो के अंदर कवर नहीं करूंगा। उन स्पिरिट्स को मैं इस वीडियो के पार्ट टू के अंदर कवर करूंगा, क्योंकि अभी सिर्फ मेरे पास इतना ही टाइम है। अगर मैं सारी स्पिरिट को कवर करूंगा तो 20 मिनट से प्लस की वीडियो हो जाएगी। इसलिए अगर तुम्हें इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए जिसमें मैं और स्पिरिट को कवर करूंगा तो कमेंट कर देना। I see you guys in the next one. जब तक के लिए बाय बाय।